मंगल, कल्यान, स्वस्थी कल्यान हो, स्वस्थी भवा, मंगल हो, मतलब आपका शुब हो, आपका अच्छा हो, मंगल का मतलब क्या हुआ, स्वस्थी का मतलब क्या हुआ, कल्यान भी होगया और सुख मैं हो शुब हो और अच्छा हो तीनों का अर्थ एक ही निकल रहा है अब लोग पूजा करते हैं पूजा में स्वस्ती शब्द आता है वहां मंगल शब्द प्रियोग कम किया है स्वस्ती शब्द प्रियोग जादा किया ब्रस्वो ना स्वस्ती अजिता ना स्वस्त मतलब भगवान हमारा कल्यान करें परमर्षय योना स्वस्ति स्वस्ति क्रियासु परमर्षय योना कि ये जो मैंने कल्यान की क्रिया करी है तो परमर्षी हमारा कल्यान करें पूजा करने के पहले भी मंगला चरण किया यह मंगल में कारी के पहले भी मंगला जरन होता है मंगल में कारी के पहले भी मंगला जरन होता है आप लोग तीर थी आत्रा पर जाते हो जब तीर थी आत्रा पर जाते हो और गाड़ी में बैठते हो और गाड़ी चलने वाली होती है तो आप लोग क्या करते हो, महावीर भगवान की जय, सारे लोग एक साथ जयकारा लगाते हैं, आपने अपनी यात्रा का मंगला जरन कर लिया, यदि आपने भगवान के नाम का जयकारा बोला है, तो आपने अपनी यात्रा का मंगला जरन कर लिया, जब तीर्थ पर पहुंच करते हो तब भी उतरने के पहले एक बार जयकारा लगाते हो नहीं लगाते हो तो लगाने लगना और लगाते हो तो सही कर रहे हो जब आप लोग यात्रा करने जाते हो, गाड़ी में बैठते हो, तब पूरे जितने लोग गाड़ी में बैठते हैं, तो सामोहिक रूप से नोवार, नमोकार मंत्र का उच्चारन पाठ जरूर करना चाहिए यह आपकी यात्रा का मंगला जरूर है, है ना, भक्तामबर आता है, सामोहिक भक्तामबर पहलो, मेरी भावना आती है, यात्रा करते करते, मेरी भावना पहलो, यह सब क्या है, यह सब पाप नाशनी क्रिया, पुल्न वर्धिनी क्रिया, और सुख वर्धिनी क्रिया है यह, और विगन विनाशनी, आने वाले सननों कोई विगन आरा होगा, और यदि आप इस तरह के कारी करके यात्रा प्रारंब कर रहे हैं, तो विगन भी टल जाएगा, तो अपनी कोई भी कारी हो, कल भी मैंने बताया था, भोजन के पहले, और भी काम के पहले, तो मंगला जरुण करते हो, सफर करते हो, अज़ि आप अकेले जा रहे हो, तो आप नोबल नमुकारमंतर पढ़ लो, और फिर अपने घर से निकल जाओ, बस में बैठो, वहाँ नमुकारमंतर पढ़ लो, फिर अपने यात्रा शुरू कर दो, कुछ लोग कहते हैं, कि मुझे माला फिरने का टा पास रहे हो भी नहीं पढ़ पाते हैं, तो जब आप सफर करते हैं, तब तो कोई काम नहीं होता आपको, तो ऐसे समय में क्या करना चाहिए, किताब रख के ले जाओ, और वहीं माला फिर लो, अब आप कहोगे हमारे पास माला नहीं होती ना, इसलिए हम नहीं फिर पाते, तो उंगलियों पर फिर लो, अब आप कहोगे हमारे पास उंगली भी, उंगली वाली माला हमें आती नहीं है, तो आपके पास घड़ी तो होती है, हाथ में जो घड़ी पहनते हैं, उसमें जितने काटे कितने बारा, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आट, नौ, नौवार नमोकार मंतर पढ़ो देखके, एक पर देखो, नौवार नमोकार मंतर पढ़ो, दो पर देखो, नौवार नमोकार मंतर पढ़ो, ऐसे आप पूरे बारा तकर लो, बारा नम्मा, एक सवाठ, आपकी माला हो जाएगी, आपके जाप हो जाएगी, हैना, आपको भले कुछ भी नहीं आता हो, तो भी सब कुछ साधन हैं आपके पास में करने के लिए, आप नहीं करना चाहते हो, वो बात अलाग है, लेकिन यदि आपके मन में जरासी भी भावना है, कि मुझे भगवान का नाम लेना है, तो सुविधाय उपलब्द है, तो यह रास्ते का मंगला चरण हो गया, तो मंगला चरण, अब जैसे नमो कार मंतर पढ़ा, नमो कार मंतर पढ़ने के बाद क्या बोलते हो, एंसो पंच नमो यारो सव पावपना सुनू, मंगला नम्चा सव वेशिम, मंगल आगया यहां पर, एंसो पंच नमो यारो सव पावपना सुनू, सभी पापों का नाश करने वाला है, और मंगला नम्चा सव वेशिम, मंगला नम्चा सव वेशिम, यह सब का मंगल करने वाला है, पढ़मम हवाई मंगलम, और इसको पढ़ते ही मंगल हो जाता है, मंगल अचरन हो गया, अब आप देखो, चत्तारी मंगलम, पढ़ते की नहीं पढ़ते, चत्तारी मंगल, मंगल कितने हैं संसार में, चारी मंगल है, कितने हैं, चार से जादा नहीं है, ये बगवान महवीर ने कहा, चार हैं तो चार ही हैं, अब उसके आगे बोलो, अरिहन्त मंगलम, अरिहन्त बगवान मंगल है, सिद्ध मंगलम, सिद्ध बगवान मंगल है, फिर नए, आचार मंगलम नहीं है, उपाध्याय मंगल नहीं है, साहु मंगल, साहु मंगल, तो आचा आचार उपाध्या क्या मंगल नहीं है। कlabaja का नाम दोगाया है। आचार और उपाध्या ये पदविए है। प१ा का संचालन करने के लिए है। लेकिन मूलगुण 28 जो साधू के होते हैं वो आचारे भी पालन करते हैं औरATA जया भी पालन करते हैं। लेकिन संग का संचालन करने के लिए आचारी और संग में पठन पाथन करने के लिए उपाध्याय होते हैं और वाँकी पहले वो साथू हैं बाद में उपाध्याय हैं इसलिए साहु मंगलम में आचारी भी आगए उपाध्याय भी आगए उसके आगे क्या है केवली परनतो धंमम धंवो मंगल, रहना अब यदि आप जिन्वानी माता का नाम भी लेते हो तो वो भी मंगलाचराँ है तो वी मंगलाचराँ है उसके साथ कि आप ने जिन्वानी माता को नleich priorित करा दिया रहना और जब जिनवानी प्रवचन खतम होता है उसके बाद लास्ट में क्या बोलते हो? जिनवानी उस्तिति जब लंबी जिनवानी स्तिति का टाइम ने हो तो कौनसी बोलते हो? छोटी वाली कौनसी वाली? जावानी के ज्ञानित तैं सूचे लोगा लोग लिखना एक विक्ति के लिखने से कहां तक आगे गड़बर हो सकता है पता नहीं आपको आप पढ़ते तो हो अर्थ नहीं निकालते हो अप इसमें पढ़ते हो ना जावानी के ज्यानते अब ये जास्भद का क्या और है आपने प्रवचन सुना है उसके लिए कहा जावानी के ग्यानते जा भई जैसे लोकल भासा होती ना वो है यह इसमे जा की जगह जिन कर लड़िजिये जिन वानी के ग्यानते क्योंकि किसी भी सादू संद ने क्या सुनाया है जिन्वानी सुनाई है भगवान ने जो कहा है वो सुनाया है तो उसकी जगह कहना चाहिए जिन्वानी के ज्ञान निते हैं सूझे लोका लोक लोक और अलोक का ज्ञान हो जाता है सो वानी मस्तक नमो इसलिए इस वानी को में नमशकार करता हूँ सदा देता हूँ ढोग और धोग देता हूँ तो क्या बोलना चाहिए जावानी के यह जिनवानी के है ना अब आप सेम सोचो जावानी के मतलब यदि हम पूरा कुछ और कर रहे तो बात लग है लेकिन कभी-कभी एक गलत लिखने से गलत तो नहीं कह रहे लेकिन उनने कहते ना कि इन्हों ने किया है किन ने किया है वो सामने कड़े उनने किया है उनने इनने जाने जाने करो है MP में कहते ना जाने करो है जाई करत है अब वो ही जा यहाँ आ आ गया और लिखते समय उनके मन में जो दिमाग में आया उनने लिख दिया उनके मन में आया जा लिख दिया अब लेखक तो लेखक है उस समय जो विचार आता है उनने लिख देता है तो इसको जिनवानी के ग्यानते पढ़ें तो ज्यादा ठीक रहेगा जिन्वानी के ज्ञानते सुझे लोका लोक, सो वानी मस्तक्नमों सदा देधम ठोक यह जिन्वानी भारती, यह नहीं हे यह जिन्वानी भारती, तो है जपों दिन रहन, जो तेरी शर्णागहे सो पावे सुख्चे तो धम्मों मंगलम, कौन्सा धर्म भंगल है? केवली, पन्नक्तो, केवली के द्वारा प्रणी, जिनने तीनों लोकों को देख लिया है जिनने तीनों लोकों को जान लिया है, जिनको कणकण का ज्यान है, ऐसे और जो स्वयम की आत्मा को भी जानते है और जिन्होंने घातिया कर्मों का नाश कर दिया है तो ऐसे अरिहंद भगवान की जो देशना है वो जो है मंगल है उसके आगे आता है उत्तम उत्तम का मतलब सबसे बढ़िया है ना गुड़ बैटर वैस्ट अच्छा है थोड़ा ठीक है उससे तो ठीकी है बैस्ट सबसे बढ़िया है और एक और क्वाल्टिया कहीं सुपर यह सुपर उत्तम सबसे बढ़िया है क्या है चार है कौन है कौन है चारत उत्तम अरिहंत लोग उत्तम सिध्ध लोग उत्तम साहू लोग उत्तम केवली पढ़नत धम्मो लोग उत्तम संसार में चार ही उत्तम है और बांकी को हम कितना उत्तम कहलें वो हमारी आत्मा को सुखी नहीं कर सकते उत्सुखी करने वाले उत्तम तो केवल चार ही है चार शरण है संसार में कितनी है एदि बच्चे को मम्मी मारे तो किसकी शरण में जाता है अरे बुलिये न पापा की शरण में जाएगा पापा मारे दोनों मारे तो दादी की तो दादी भी मारे, तो दादा की और चारों मारें, फिर कहां जाएगा, यह संसार अशरन है, यहां कोई शरन देने वाला नहीं है, जो खुद अशरन है, वो तुम्हें क्या अशरन देगा, जिसकी जिंदगी का खुद का भरोशा नहीं है, वो दूसरों को क्या भरोशा जिसकी सांसे खुद का पता नहीं कि उसकी सांसे अगली सांस आएगी कि नहीं आएगी, उसे वो शरन तुम्हें क्या दे सकता है, जो खुदी सत्पत पे नहीं चल रहा है, वो तुम्हें कैसे सत्पत पे चला सकता है, जो स्वयम दुखी है, जो स्वयम दुखों से भरा है वो तुम्हें कैसे सुखी कर सकता है बास समझ में आई की नहीं आई तो इसके लिए कौन है पिर शरण संसार में है चत्तार शर्णम पवज्ञामी क्या अरिहंत शर्णम पवज्ञामी अरिहंत भगवान की शरण को प्राप्थ होता हूं सिद्ध शर्णम पवज्ञामी सिद्ध भगवान की शरण को प्राप्थ होता हूं साहू शर्णम पवज्ञामी साधू की शर्ण को प्राप्थ होता हूं और केवली पनतो धम्मम शर्णम पवज्जा केवली के द्वारा प्रणी धर्म की शर्ण को प्राप्त होता हूँ यदि इनकी शर्ण को प्राप्त हो गई तो फिर तुम्हें किसी की शर्ण लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी तुम्हारे अंदर बिलपावार आएगा तुम्हारे अंदर आत्म शक्ति आएगी तुम्हारे अंदर निर्न लेने की छंता आएगी तुम्हें बुरे और अच्छे का ग्यान हो जाएगा तुम्हें बुरे छोड़ने की शक्ति मिलेगी अच्छा कारे करने की शक्ति मिलेगी कहां से जब तुम इन चार की शरण में आओगे और जब तक तुम इनकी शरण में नहीं आए हो तो और लोग एक फुटवाल की तरह वो यहां से ठोकर मारेगा तो वहां जाओगे वो वहां से मारेगा तो वहां जाओगे और सारी जिन्दगी वो फुटवाल की ठोकर की तरह बीत जाएगी यदि सची शरण है तो अरिहन, सिद, साधू और धर्म, जिन्धर्म इनकी शरण में आने के बाद जीवन जीने का मतलब पता चलता है इनकी शरण में आने के बाद मैं मैं आत्मा हूँ इस बात का ज्यान होता है इनकी शरण में आने के बाद संसार क्या है इस बात का ज्यान होता है इनकी शरण में आने के बाद पाप और पुन्य का ज्यान होता है और इनकी शरण में आने के बाद साथ तत्वों का ग्यान होता है जब तक इन से दूर रहोगे तब तक तक तुम खुद से दूर हो और इनके पास आने के बाद तुम्हें खुद का ग्यान होता है शरण तो इनकी आए हैं क्या शरण तो अरिहन सिद्ध सादू की आए हैं और ग्यान किसका हो रहा है खुद का हो रहा है देखी निशाना कहा है खुद की तरफ शरण किसकी आए है उनकी आए है और मिल किसको रहा है खुद को मिल रहा है सुखी कौन हो रहा है हम हो रहे हैं शरण किसकी है उनकी है तो उनकी शरण से सुख कैसे मिलता है उनकी शरण से सुख कैसे मिलता है जिसकी दुकान में जो माल होता है वही तो देगा सबजी वाले के यहाँ जाओगे सबजी मिलेगी जोहरी के यहाँ जाओगे रतन मिलेगे कपड़े वाले के यहाँ जाओगे कपड़ा बैल मिलेगा और अरिहन सिध साधो सुखी है कैसे है सुखी है अरिहन सिध अनंत सुखी है और इनकी शरण में जाओगे तो सुख मिलेगा अभी सुख नहीं डून रहे हूं, सारी दुनिया में सुख डून रहे हैं, मिला, अरे बोलिये न, नहीं मिला, तो अरिहंद सिद्ध की शरण में आने के बाद मिला की नहीं मिला, अभी मन से आये की नहीं आये देखना पड़ेगा, मन से आना पड़ेगा आत्मा से समर्पित होना पड़ेगा अभी आत्मा तो समर्पित घर में है और उपर-उपर से दिखाते धरम में है इसलिए नहीं मिल रहा है कनेक्शन जोड़ना पड़ेगा कल वाली बात क्या करना पड़ेगा connection जोड़ना पड़ेगा connection तो घर में जुड़ा है और शरीर मंदिर में है तो सुख कैसे जब तुमने connection जहां से जोड़ा है light वहीं से तो आएगी current वहीं का तो आएगा देख रहे हैं कि तुम मंदिर में बैठे हो और connection जुड़ा है घर का तो भगवान से connection जोड़े नहीं तुमने तो सुख कहां से आएगा कुछ कुछ तो पता ही होगा कुछ कुछ तो जानते होगे लेकिन धर्मात्मा व्यक्ति जंगल में भी रहे तो सुखी और अधर्मात्मा व्यक्ति महलो में भी रहे तो दुखी धर्म के बेना जीरो है, यह संपत्ति क्या है, कुछ भी नहीं है, आज है और कल नहीं है, पुन्य की चेरी है, पुन्य है तो संपत्ति है और पुन्य नहीं है तो संपत्ति नहीं है, तो पुन्य कहां से आता है, धर्म से आता है, तो धर्म पुन्य के लिए मत करो, धर्म तो कर पुर्णाके लिए तो पुन्य अपने आप दोरा चला आएगा पुन्य के पीछे मद भागओ पुन्य के पुन्य को तो भगवान छोड़ गए फो ज़ूड़ गए खोड़ गए की निचो भूर जोड़ गए नट्ट धरम किसके लिए करना रहा- आत्मा के लिए मन मंगला चरण बात किसकी चल रही है मंगला चरण मंगलम भगवान भीरो मंगलम गौत मोगणी मंगलम कुंद कुंदाद्यो जयने धर्मोस्तु मंगलम ये क्या है ये क्या है ये भी मंगला चरण है ये भी क्या है मंगलम भगवान वीरो कौन है महावीर भगवान मंगलम गौतम गड़ी भगवान महावीर के पास में गौतम आया गौतम ब्राम्भा जैन धरम कैसा है अपने भक्त को भी भगवान बना दीता है वो हमेशा भक्त नहीं बनाए रखता है कि मैं भगवान हूँ और तु भगते हैं तु हमेशण भगती रहेगा और मैं हमेशा भगवान ही रहूंगा नाही तु मेरी शरण में आया है तो मैं तुझे भगवान बना दूगा गौतम, भगवान महावीर की शरण में आये, तो मंगलम गौतमोगडी, साथ में उनका नाम भी आ गया, कभी जूता छुपाई हो जाती है, कभी वो जब बरात आती है, तो वो लेके सिर पे कलस लेके खड़ी हो जाती है, यह नि कितनी रश में होती, यह सब विदेश में नही पहरती है, हमारी यह जो शादी की भी परंपरा है ना, जो यह साथ कुछ किया जाता है, इसमें भी कहीं ना कहीं रहस झिपा है, माग भरी जाती है हमारे अल्वीदेश में माग नहीं भरते हैं, क्योंनी भरते हैं वई, वहां, आशादी हो एकलत ला, एग्रिमेंट है, अभी भी कर लो, अभी भी तोड़ दो, कितने दिन का भी कर लो, तो यहां तो फेरे लिए जाते हैं, बाकाइदा फेरे लिए जाते हैं, अगनी को साक्षी माना जाता है, उसके बाद शादी होती है, उसके बाद मानते हैं, कि हाँ अब शादी हुई है, छे फेरे तक कहते हैं अभी भी लड़की बाप की है, यही कहते ना छे फेरे तक, अभी भी लड़की बाप की अभी भी देख लो, हाँ सात्वा फेरा नहीं हुआ है, और सात्वा फेरा होते ही, फिर सब कुछ पराया हो जाता है, एक दिमाग से इंसान जीता है, तो दिमाग को ही बांधना पड़त है और शादी में भी बिधान किया जाता है शादी के पहले बिधान करते नहीं करते हैं फिर शादी होती उसके बाद बिधान कराया जाता है उसके बाद तीर थी आतरा भी कि आजकल तो चक्रवर्ती विवाहा चला है बहुत अच्छी परंपरा है अच्छी परंपरा है यदि क वास करते हैं, शादी वाले दिन, फिर शादी होती है, बहुत अच्छी परंपरा अच्छा लगा मुझे भी कि चलो इस बहाने, कम सकम कुछ युवा जो हैं, वो धरम से जुड़े हुए हैं, तो मंगल, हर कारी में मंगल होता है, कोई सादू संत हो, आशिरवाद ले लो महरा जी का, आशिरवाद ले लो महता जी का, हमारे हाँ शादी है, माताजी इनको आशिरवाद दो, हम भी पूछ लेते लड़ोगे तो नहीं, मेरे सामने तो कह देते नहीं, अब बात की मुझे पता नहीं, दूसरी बात मैं कि पूछ लेती हूं, देखो शादी कर रहे हो ना, अपनी इच्छाएं सांत रखना, ज्यादा कोई नियम नहीं है, अपनी इच्छाओं पर दूसरों को, दूसरों पर मत थोपना, तुमने अपनी इच्छा दूसरों पर थोपी और लड़ाई शुरूरी, तो बंदुआओ, जीवन में मंगल, मंगला चरन बहुत जरूरी है, त मंगला चरन उस पर भी चर्चा होगी, एक आत दिन पता नहीं, कल शैद कल हो जाए, कितना इस मंगला चरन में कितना टाइम लग जाए, वो मुझे पता नहीं, लेकिन बात तो पूरी कहूंगी न, जब तक मंगला चरन की बात पूरी नहीं होगी, मैं आगे कैसे आपको कहना बड़ा ही महत्व है, गणित में करण का, भगवान की समउशरन का, और करने में मंगला चरन का, पहलवानों में दंगल का, पश्मों की रहने में जंगल का, और जीवन में मंगल का, बिजली में तार का, शास्त्रों में समयसार का, मंत्रों में नमोकार का घर के नंगल का मंदिर के वहने में बगल का जीव और चार मंगल का दूर होने में तम का ध्यान करने में मम का मम क और उत्तमों में चार उत्तम का शादी में परन का परन बूलती ना? परन सन्सकार है न? शादी में परन का परन का मतलब प्रन हाँ परण का मतलब ये प्राकृत में हो गया और हिंदी संस्क्रिप्ट में प्रण हो गया अब आप इसमें से को जो ले ना वो ले लो शादी में परण का गडित में करण का और शरणों में चार शरण का पानी में खौलने का बनिया में तौलने का आपके जोर से बोलने का नहीं होने में द्वंद का सरदी में खिड़की में बंद का और होने वाली धुंद का बैठने में दरी का स्वर्ग में परी का और सरदी के लिए जनवरी का इतनी ठंड है महराज आ रहे हैं, इतनी ठंड है महराज आ रहे हैं, एक चर्चा के अलावा दूसरी चर्चा थी ही नहीं अभी परसों मैंने प्रवचन में एक बात कही थी, कि चलती हुई गाड़ी गरम रहती है और खड़ी हुई गाड़ी ठंड हो जाती है समझ गए ना, क्या समझे चलती हुई गाड़ी इतनी ठंड हो सकती है कि उसकी बैटरी डिस्चार्ज हो जाए फिर उसको चार्ज करवाने के लिए अलग से कारीगर बुलवाना पड़े और उसको चार्ज करवाने पड़े लेकर चलती हुई गाड़ी की बैटरी गरम रहती है और अच्छी चलती है है ना और आज हम देख रहे हैं कि वो चलती हुई गाड़ी इस ठंडी में भी पूरा रास्ता तह करके मंजिल पर पहुँच रही है यदि मन में जुनून हो, खून, गरम हो, तो मंजिल दूर नहीं है ठंडे खून से काम नहीं होता है, ठंडे आदम कुछ नहीं कर सकता है लेकिन घरम होगा, कुछ कर पाएगा, और आज एक नहीं, दो-दो आचारी है एक आचारी का प्रवेश तो था ही था, लेकिन इस धर्ती का पुन्न है कि एक आचारी के साथ दो-दो आचारी है, और दो-दो आचारी के साथ आज ग्यान तीर्थ पर चतुर विद संग विराजमान है मुनी आरी का श्रावक श्रावी का चतुर विद संग विराजमान है आज यहाँ पर बंदूओ कल में चिंतन कर रही थी कि जहां ऐसी सर्थी बारा महिने पढ़ती होगी वहाँ के लोग क्या करते होंगे वहाँ के लोग ज़्यादा काम करते हैं क्यों करते हैं वह इस सर्दी तो है उनके हैबिट में आ गई लेकिन हमारी यह यह सर्दी 10-15 दिन के लिए आती है इसलिए हम इंजवाय करते है 9 बजे सोके उठते है सारे नहीं कुछ-कुछ नो वजे सो के उठते हैं गरम-गरम बिस्तर पर ही चाय पीते हैं वहीं पर बैठके नास्ता करते हैं और खाना मिल जाए तो फिर क्या कहना है सारे सुखुन के पास में आ गए मंदुओ आचारशी ग्यान सागरजी के पश्चात तटाचार्य पद आचारे गे सागरजी को प्राप्त हुआ और इस पद को प्राप्त करके आचारशी उस पद की शोभा को बढ़ा रहे हैं और हम सब के बीच में आशिरवात दैने के लिए इस पंच कल्यानक में प्रमुक भूमी का निभाने के लिए आज हमारे बीच में उपस्थित हो चुके आचारशी विहर्ष सागरजी महराज 2008 में दिल्ली में मिले थे उसके बाद नहीं मिले पैदल वाले दुबारा मिलना ये बहुत बड़ी बात होती है 2008 और 2023 क्योंकि जब आपने दिल्ली प्रमेश किया उसके थोड़े दिन बाद हमने दिल्ली छोड़ दिया हमने का हम हराज दिल्ली समालो आप दिल्ली से बैठके पूरे देश को आप कवर कर सकते हैं और आचार्शी ने बहुत अच्छी प्रभावना की दिल्ली में काफी चिंधर्मे की प्रभावना आचार्शी के माध्यम से अच्छी हुई और संग बढ़के आया हुआ है संग की भी बढ़ोत्री हुई है तो आज हमारे बीच में इतने बड़े संग के दरशन करके हम सब के मन में बड़ी प्रसन्यता है बड़ी खुशी है बड़ा आलाद है और हाला की सर्दी तो है मैंने क्या कहा सर्दी किसको लगती है जो बैठा हुआ है जो बैठा हुआ है चलते हुए को सर्दी पहले दोणते हुए को सर्दी बिल्कुल नहीं लगती चलते हुए को सर्दी थोड़ी लगती है बैठे हुए को सर्दी उससे ज़्यादा लगती है और लेटे हुए कोई सर्दी सबसे ज़्यादा लगती है आपने महसुस किया नहीं किया हैं जब आप विश्तर में लेटे होते हो और उठने का समय आता है तो एक बार द्रजाई उगाडते हो अब तो सर्दी है थोड़ी फिर ढाक लेते हो फिर देखते ही तो साथी बजे है फिर उगाडते हो फिर ढावी तो सवाई साथ बजे है फिर उगाडते हो अब तो साड़े साथ बजगए अब तो उठना ही पड़ेगा जिसका जो टाइम होता है जिसके काम का जो टाइम कोई मंदिर वाला होगा वो पांच बज़े उड़ता है कोई और देर वाला होगा वो छह बज़े उड़ता है दुकान वाला होगा वो आठ बज़े उड़ता है ऑफिस वाला होगा वो साड़े आठ बज़े उड़ता है उसे दसवजे जाना एक गंटे में तयार होंगे और चले जाएंगे एक भाई तो आकर बोले माता जी एक तारिक के बाद मैंने नहा यही नहीं ऐसे बहुत होंगे इस सर्थी में बहुत होंगे जब मंदिर नहीं जाते हैं पूजा नहीं करते हैं तो उने नहाने के ज़रूरती हैं नहाने के जरुरत तो वह हैं जहां मंदिर जाना हो अई बोलिये नह पूले हम संद नहाय वाले होना कितने लोगोंने कितने दीन से नहाया अच्छब आज इसक्षिसने नहाया है अभी बैथे हैं मिनन आण आय यहांपर अभी बैठी है इसलिए मैंने हाथ उठवाया था पता चल जाएगा मुलिये 24 सों भगवाने की स्वस्तिधाम मुझे जाना है मन में है ये धारना वी स्वतिर्थंकर की मूरत हो वी स्वतिर्थंकर की मूरत को मन भर के निहार ना चलो स्वस्तिधाम चन की ठाल को सजाओ रे आज प्रतनों की ठाल को भर लाओ रे आज आओ आओ करे रे गुण गान आरती भगवन की आओ आओ करे रे गुण गान आरती भगवन की विता सुमित्र के राज दुलारे मापद माजी के नैनों के तारे तीता सुमित्र के राज दुलारे मापद माजी के नैनों के तारे राज ग्रही में जन्मलियो आओ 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 मनाय खुशी आज आरती भगवन की आओ आओ करे रे गुण गार आरती भगवन की आओ आओ करे रे गुण गार आरती भगवन की परम विदूशी लेखिका गणेनी आरिका रत्न श्री 105 स्वस्ती भूशन माताजी जिन्होंने मात्र 20 वर्ष में 100 से भी अधिक किताबे लिखकर जैन समाज को अनूठा योगदान दिया है बड़े बड़े विधान जैसे कलप द्रुम महामंडल विधान, सिध्ध चक्र महामंडल विधान, इंद्रदभज महामंडल विधान, एवं विशेश जिनपद, पूजान जली आदी महत्पपून साहित्य बहत ही सरस, सरल वस्तुबोध शैली में लिखे हैं इसमें गद्य एवं पद्य साहित्य भी समाहित है इन महान साहित्यों को पढ़कर आप भी अपने ज्ञान का विकास कर सकते हैं साहित्य प्राप्त करने ही तू आज ही संपर्क करें संपर्क सूत्र 7906062500 9868345768 स्वास्थ्सक्राथ सर्फ़क Geralै क्याद इन्य कर दित दãoो स्वास्थ संपर्क कर दो यह, इंक भी स्वास्तर यह, इन्यर्दा वैँ झाल झाल